क्या विशाल की वज़े से आई अभिशेक और मनीशा के बीच दूरी? क्या विशाल ने ही लाई इन दोनों के रिष्टे में दरार? विल क्या है पूरी खबर आई जानते हैं इस रिपोर्ट में? मनीशा रानी को विग बॉस के OTT के सीजन 2 में देखा गया था इस शो में मनीशा रानी बेहत चुलबुली नजर आती थी शो से निकलने के बाद मनीशा के फैन फॉलोविंग तेजी से बढ़ी इस शो में मनीशा के साथ अभिशेक मलहान भी नजर आये थे अभिशेक और को एक साथ देख इनके फैंस ने इन्हें अभीशा का नाम दिया शो खत्म होने के बाद इन्होंने रियूनियन भी किया और उसे फैंस ने खुब पसंद किया अभिशेक ये बोलते नजर आएं कि मैं तेरा कभी साथ नहीं छोड़ूंगा शो पर भी हम दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते थी और आप शो के बाहर भी मैं तुझे वैसे ही सपोर्ट करूंगा काफी वक्त तक तो अभिशेक और मनीशा एक दूसरे को सपोर्ट करते भी दिखे थे पर अब पिछले काफी वक्त से इन दोनों के बीच एक कनेक्शन देखा नहीं जा रहा है जहां अभि कुछ सपोर्ट करते नसर आते हैं दूसी तरह देखा जाए तो मनीशा का भी सेम वही हाल है मनीशा भी अभिशेक के पोस्ट पर लाइक और कॉमेंट्स नहीं करती हैं अब इन सबकी वजह मनीशा के दोस्त विशाल सिंग को बताया जा रहा है दरसल जब से विशाल और की गाड़ी खरीदने गए थे उसके बाद से ही इनके बीच में दरार की खबरें आने लगी हैं एक विडियो भी वाइरल हुई है जिसमें विशाल सिंग को ये कहते देखा गया कि मनीशा और अभिशेक भाई बहन है और उन्होंने ये बात मनीशा के भाई रोहित से भी कहल पर शो खत्म होने के बाद जब उन्हें पता चला कि उनका एक हैस्टाग बना है अभीशा के नाम से तो उसके बाद उन्होंने रियूनियन में यह कहा कि अब हम एक दूसरे को भाई बहन नहीं कहेंगे और जिसके बाद से ही ये दोनों एक दूसरे को दोस्त कहने लगे थे अब अभीशा फैंस को ये पसंद ही नहीं आता कि अभीशेक और मनीशा को लेकर कोई भाई बहन वाली बात कहें वो तो बस यही चाहते हैं कि ये दोनों किसी म्यूसिक वीडियो में साथ में नजर आएं किसी प्रोजेक्ट में काम करते दिखें पर अब इन दोनों के बीच में ऐसी दूरियां आने लगी है वेल अब इनके बीच में दूरियों की क्या वजह है क्या मिसिल्ड स्टैंडिंस है इसका तो पता नहीं पर फैंस तो यही चाहते हैं कि अभीशेक और मनीशा जल्द ही एक प्यारा सा रियूनियन अपने फैंस के लिए करें क्या कहना आपक सब्सक्राइब के रियूनियन का कितनी वे सब्सक्राइब से इंतिजार कर रहे हैं हमें कमेंट के जरुए कि सब्सक्राइब